Hey everyone, welcome back to our channel JKSSB ADDA 614। आज जो मैं ये वीडियो ला रहा हूँ वो है यहाँ पे हम कुछ जो लेटेस्ट जॉब्स जो आपके रिगार्डिंग है ग्रेजुएशन बेस पे, वो मैं यहाँ पे आपके लिए लेके आ रहा हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे आईबी की, INTELLIGENCE BUREAU की, ठीक है, जो कि आपकी एमएचए के अंडर आती है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंदर। तो यहाँ पे रिसेंटली आईबी ने एसीआईओ की वैकेंसीज जो है वो यहाँ पे, अ, लाई है इस टाइम, ठीक है, एसीआईओ, ठीक है। अब ये एसीआईओ होता क्या है भाई? असिस्टेंट सेंट्रल इंटेलिजेंसी ऑफिसर, ठीक है, और ये ग्रेड सेकंड मतलब लाइक सब इंस्पेक्टर की जो पोस्ट होती है उसका रैंक होता है इसमें भाई, ठीक है जी। अब यहाँ पे रिसेंटली पीछे आपकी आईबी की एक और वैकेंसी निकली थी यहाँ पे एसए की, सिक्योरिटी असिस्टेंट की, ओके। और अब जो निकाली है इन्होंने वो निकाली है एसीआईओ का, ठीक है, जो कि आपकी ग्रेड 2 पे है। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं भाई इसकी क्या क्वालिफिकेशन रहेगी, ठीक है, और क्या कितनी वैकेंसीज है वो यो इन्होंने निकाली हुई है भाई। अगर मैं टोटल वैकेंसी की बात करता हूँ तो देयर आर 2000 पोस्ट, ठीक है, एसीआईओ की, जो कि पिछले साल भी इतनी ही थी आई थिंक। तो पिछले साल ही मतलब दो तीन साल पहले 2015 में हुआ था शायद इसका पेपर, अ, तो 2017 में, सॉरी 2015 नहीं 2017 में हुआ था लास्ट टाइम पेपर इसका, ठीक है। और वो को पेपर जो था वो बिल्कुल मतलब ऐसे बोल सकते हैं कि, अ, मीडियम लेवल का था, बट ये जिसका करंट अफेयर जो था ना वो थोड़ा हार्ड लेवल पे करंट अफेयर था। करंट अफेयर का पोर्शन ज़्यादा पूछा था इन्होंने, जैसे आपका यूपीएससी में करंट अफेयर पूछा जाता है वैसा ही यहाँ पे इसमें आया हुआ था यहाँ से, ठीक है, लेटेस्ट जो भी आपकी स्कीम्स वगैरह थी वो ही। तो बात करते हैं यहाँ पे एसीआईओ की, तो जो आपकी जनरल की जो वैकेंसीज है वो यहाँ पे 989 वैकेंसीज है, ठीक है, जो ओवरऑल इंडिया में है ये, ठीक है। जो ईडब्ल्यूएस की है वो 113 है यहाँ पे, ओबीएस की 417, एससी की 316 है, एसटी की 121, ठीक है। और अगर इसका पे स्केल की बात करते हैं तो लेवल 7 है, ठीक है, 44 आपकी 900 आपका से लेके 1,42,000 आपकी इतनी पे यहाँ पे जा सकती है यहाँ पे, ठीक है। आगे मैं कुछ डिस्कस नहीं करूँगा ज़्यादा इस पे। अगर बात करते हैं यहाँ पे एज की, तो यहाँ पे जो एज लिमिट है वो है 18 टू 27, ठीक है। फॉर आपकी जनरल कैटेगरी का जो 27 साल तक है वो आपका ये एलिजिबल है यहाँ पे। और यहाँ पे एक चीज़ यहाँ पे आपको एक क्वालिफिकेशन यहाँ पे बता दूँ, ग्रेजुएशन होनी चाहिए या कोई ग्रेजुएशन कर रहा है भाई, ठीक है जी, वो भी ये एलिजिबल है इस फॉर्म को फिल करने में। तो यहाँ पे एक डिजायरेबल क्वालिफिकेशन जो इन्होंने पूछी है वो नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर की नॉलेज तो होनी ही चाहिए कैंडिडेट को भाई, ठीक है जी। अब यहाँ पे बात करते हैं एज की, तो एज आपको बता दिया कि 18 से लेके 27 साल तक जो भी आया ओपन कैटेगरी का वो यहाँ पे फ-, फिल कर सकता है, ठीक है। अगर कोई एससी का है तो उसको 5 ईयर यहाँ पे एज, अ, लिमिट यहाँ पे एक्सटेंड है। यो आपकी ओबीसी के लिए तो 3 साल के लिए ओबीसी वाला भी एक्सटेंड है भाई, ठीक है जी। आगे बात करते हैं यहाँ पे इसका जो सिलेबस है वो यहाँ पे देख लेते हैं कि मेंशन किया है या नहीं किया हुआ भाई। तो यहाँ पे एक बार नीचे देख लेते हैं, यहाँ पे नीचे तो नहीं दिया हुआ है।
ठीक है, अब इसकी बात करते हैं यहाँ पे कि जो इसके सेंटर्स है वो कहाँ कहाँ पे है भाई। आप देख सकते हैं जम्मू में भी इसका सेंटर है, श्रीनगर में है, लेह में है यहाँ पे, और जम्मू में भी होगा भाई, ठीक है। तो अब बात करते हैं यहाँ पे, हाँ ये रहा, ठीक है, कि एग्ज़ाम या वो क्या पैटर्न रहेगा एग्ज़ाम का, वो हम देख लेते हैं भाई, ठीक है जी। एक सेकंड, कलर चूज करने देना, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे टायर वन, इसके जो है ना वो तीन टायर हो गए, एक तो टायर वन होगा और एक टायर टू होगा और एक टायर थ्री होगा भाई, ठीक है जी। आप देख सकते हो टायर वन जो है ना वो एक आवर आपके पास होगा और सौ मार्क्स का होगा भाई पेपर, ठीक है। अब यहाँ पे ये बोला जाता है कि हंड्रेड क्वेश्चंस आपके पास हैं और ये पाँच सेक्शन के अंदर इसको डिवाइड किया हुआ और ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स की एक सेक्शन है भाई। पिछली बार तो इन्होंने जो मैथमेटिक्स के क्वेश्चन पूछे थे ना, वो यहाँ पे एवरेज और प्लस यहाँ पे एक आपका स्पीड डिस्टेंस टाइम है ना, उसी में से सारा इन्होंने पूछ लिया था मैथमेटिक्स। कम से कम बीस में से कोई दस पंद्रह क्वेश्चन तो आपके इन्हीं एवरेज और आपके एक ये वाला चैप्टर आपको ये बताया स्पीड डिस्टेंस टाइम, उसी में से उठा लिए थे क्वेश्चन में, ठीक है। फिर जनरल अवेयरनेस इनकी इंपॉर्टेंट है भाई, जनरल अवेयरनेस में काफ़ी ये करंट अफेयर जो है वो बिल्कुल अच्छा वाला डालते हैं भाई, ठीक है। और जब जनरल स्टडी की बात करते हैं तो यहाँ पे पॉलिटी या सेक्शन आपको ज़्यादा पोर्शन पूछेगा, पॉलिटी और मॉडर्न हिस्ट्री भाई, ठीक है। इंग्लिश आपकी इतनी ज़्यादा हाई लेवल पे नहीं थी, मीडियम लेवल की थी, ठीक है। और यहाँ पे एनालिटिकल जो आपकी रीजनिंग है वो भी रीजनिंग भी बिल्कुल ईजी थी और क्वांट भी सेक्शन आपका ईजी था भाई। तो यही आपके बीस और बीस चालीस नंबर, यही आपको यहाँ पे आपको क्या कर सकते हैं, आपका मेरिट में आपको यही ला सकते हैं भाई। अगर आपने इसमें फोर्टी में से यहाँ पे थर्टी फाइव प्लस स्कोर कर लिया या थर्टी टू प्लस स्कोर कर लिया तो आप यहाँ पे जीएस में भी यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स ले सकते हो, इंग्लिश में भी आप ले सकते हो भाई, ठीक है जी। जो कट ऑफ की बात करते हैं वो आपको वीडियो अगर चाहिए होगी कट ऑफ की, लास्ट कट ऑफ क्या गया था वो भी मैं आपको बता दूंगा। अब टीयर सेकंड की बात करते हैं तो उसमें आपका फिफ्टी मार्क्स का पेपर होगा जो कि आपका डिस्क्रिप्टिव होगा भाई, ठीक है। इसमें आपका एक ऐसे होगा जो आपका थर्टी मार्क्स का होगा, एक ऐसे कुछ भी आपको दे सकता है भाई, ड्रग अब्यूज़ के ऊपर या वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर के, अब जो भी आपको यहाँ पे होगा वो आपको फिफ्टी मार्क्स का आपने करना है पेपर, और ऐसे आपका थर्टी मार्क्स का होगा। और एक इसमें से एक कॉम्प्रीहेंशन भी होगा और प्रेसी राइटिंग होगी जो कि आपका ट्वेंटी मार्क्स का वो होगा, ठीक है। अब ये आपका क्वालिफाइड नेचर है भाई, ठीक है। क्वालिफाइड नेचर में आई थिंक यहाँ पे ट्वेंटी मार्क्स क्वालिफाई के लिए चाहिए, तो ये आपका क्वालिफाइड नेचर होगा भाई। अब बात आता है मेन इसमें क्या है, मेन इसमें है टायर सेकंड इंटरव्यू, ठीक है। हंड्रेड मार्क्स का होगा भाई ये पेपर, ठीक है। और फिर बाद में आपका यहाँ पे टू हंड्रेड फिफ्टी मार्क्स से आपका ये कट ऑफ यहाँ पे जाएगी भाई, ठीक है। तो सिलेक्शन कैंडिडेट आपको यहाँ पे इन्होंने दिए हुए यहाँ पे, ठीक है, कि थर्टी थ्री परसेंट या थर्टी फोर ओबीसी वाला, थर्टी फाइव ओपन वाला, ये इतना होना ही चाहिए पास। और एक बात कर लेते हैं यहाँ पे वन बाय फोर की यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी है, ठीक है। वन बाय फोर की यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग है। अगर आपके चार क्वेश्चन गलत होते हैं, जो एक आपका क्वेश्चन ठीक होगा वो आपका गलत हो जाएगा भाई, ठीक है। और यहाँ पे और कुछ तो यहाँ पे है नहीं, जो भी है वो आपको मैं पूरा बता दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे ये तो थी आपका पहला भाई, ठीक है, कि जो आपका ए सी आई ओ का था, ठीक है, आई बी का। सेकंड नोटिफिकेशन आपकी बात करते हैं जो आपकी ग्रेजुएशन लेवल की है, वो यहाँ पे आ जाती है हमारी JKSSB भाई, ठीक है जी। अब JKSSB में भी यहाँ पे रिसेंटली पोस्ट निकाली है इन्होंने भाई, जो कि आपकी फाइनेंस के रिलेटेड सबसे ज़्यादा वैकेंसी है जो फाइनेंस की निकाली है इन्होंने भाई, ठीक है। अब यहाँ पे देखो भाई, ये जो वैकेंसी है वो यहाँ पे district division UT grade post के लिए है भाई यहाँ पे। और यहाँ पे बात कर लेते हैं यहाँ पे सेक्शन की, हाँ कौन कौन से डिपार्टमेंट में इनके पास वैकेंसी थी। यहाँ पे ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी सीरियल नंबर वन देखते हैं तो ट्रांसपोर्ट में इनके पास जो वेकेंट वैकेंसी पड़ी थी वो थी 144। लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट की जो वैकेंसी है वो 78 थी यहाँ पे। और यहाँ पे कल्चर की बात करते हैं तो 79 दी है। इलेक्शन में आपकी 137 है, ट्राइबल में वन सॉरी सिक्सटीन है और सबसे ज़्यादा फाइनेंस में है 1246 वैकेंसी। और ओवरऑल टोटल जो वैकेंसी है वो कितनी आपकी 1700 वैकेंसी है भाई यहाँ पे, ठीक है। अब ये उनके कोड दिए हो भाई, ठीक है, वाइड इंडेंट रेफरेंस इनसे जब आप फॉर्म फिल करोगे तो यहाँ से आपने फॉर्म फिल करते टाइम आपने ये देखना कि कौन सी नोटिफिकेशन का आप फॉर्म फिल कर रहे हो भाई, ठीक है जी। ये आपको पूरा दिया होगा यहाँ पे इन्होंने। बात करते हैं कि कब से ये शुरू हो रहे हैं, तो यहाँ पे डेट जो सबमिशन ऑफ ऑनलाइन एग्जाम की वो है सताईस तारीख को, सताईस दिसंबर से ये फॉर्म शुरू हो जाएँगे, ठीक है। और लास्ट डेट जो है वो है कि सोलह एक दो हज़ार इक्कीस, सोलह जनवरी को यहाँ पे इसकी लास्ट डेट है। और आप सभी से यही रिक्वेस्ट मैं करता हूँ कि फॉर्म हमेशा 12 के बाद मत फिल करना, 12 जनवरी से पहले पहले फॉर्म फिल कर लो, क्योंकि उसके बाद क्या होता है कि इनकी जो वेबसाइट है ना वो बिजी हो जाती है। तो सभी कैंडिडेट से यही रिक्वेस्ट है कि 12 जनवरी से पहले पहले आप अपने फॉर्म फिल कर लेना। 12 जनवरी के बाद आपके फॉर्म जो है ना वो वेबसाइट बिजी हो जाएगी, जिसके कारण आपको यहाँ पे रात पूरी रात बैठना पड़ेगा। जैसे रिसेंटली अभी सी एच एस एल में चल रहा है अभी, सी एच एस एल ने तो अपनी डेट एक्सटेंड कर दी है, कल तक उनकी डेट एक्सटेंड हो चुकी है। तो फिर आगे और देख लेते हैं भाई इनके की पोस्ट जो है ना वो कितनी है, क्या क्या है, ठीक है। अभी मेंशन सिलेबस मेंशन नहीं किया है, काफ़ी सारे कैंडिडेट जो मुझे बोल रहे थे कि सर कैंड सिलेबस क्या रहेगा इसका, ठीक है। और सेकंड बात करते हैं कि डोमिसाइल, तो इस कट इस पोस्ट के लिए आपका डोमिसाइल ज़रूरी है भाई, जिसका डोमिसाइल अभी नहीं बनाना तो वो ये फॉर्म फिल नहीं कर सकता, डोमिसाइल पक्का बना लो भाई, ठीक है जी। और बात करते हैं एज लिमिट की, तो आपको पता है कि यहाँ पे JKSSB की जो एज है ओपन मेरिट के वो 40 है, एससी की 43, एसटी 43, बाकी जितनी वैकेंसी है, ठीक है, ईडब्ल्यूएस की यहाँ आपके आर हो जाएगी, एसी है, बाकी उनकी 43 43 है भाई। सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होता है वो होता है यहाँ पे एक्स सर्विसमैन को, इनका कट ऑफ जो है वो बिल्कुल लो रहता है भाई यहाँ पे, ठीक है। क्वालिफिकेशन भी यहाँ पे इन्होंने दी होगी लास्ट में, बट आगे आप शायद आपने सभी नोटिफिकेशन तो देख ही लिया होगा नीचे जाके कि यो कौन कौन से डिपार्टमेंट में क्या क्या वैकेंसीज है। यहाँ पे मैं पूरी तो डिस्कस नहीं कर पाऊंगा, ठीक है, बट यो आपकी जो मेन है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे फाइनेंस की जो है ना वो फाइनेंस आपकी मेन है। यहाँ पे एक सेकेंड, यहाँ पे मुझे इसको थोड़ा सा पिंच करने दो यहाँ पे। हाँ, अब यहाँ पे बात करते हैं फाइनेंस की, फाइनेंस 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 की, इलेक्शन की भी काफ़ी जो इलेक्ट्रोल है यहाँ पे, लेबर डिपार्टमेंट में भी यहाँ पे निकली हुई वैकेंसीज है यहाँ पे, वो भी आप भर सकते हो। फाइनेंस की यहाँ पे I think नीचे जाके थी, चलो कोई नहीं, इसका जो पीडीएफ है वो यहाँ पे मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स या अपने टेलीग्राम जो लिंक है यहाँ पे, टेलीग्राम जो आप सभी पूछते हो, ठीक है, टेलीग्राम लिंक जो मेरा वो है यहाँ पे JKSSB ADDA 614, ठीक है। इन दोनों का जो पीडीएफ है वो यहाँ पे डाल दूंगा। अगर कोई भी यहाँ पे कैंडिडेट्स न्यू आओ उससे यही रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और ये संडे को आपका जो हमने मेगा टेस्ट रखा हुआ है, जैसे यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे संडे को हमने एक टेस्ट रखा हुआ है, वो है आपका मॉक टेस्ट होगा मैथमेटिक्स का, ठीक है। मैथमेटिक्स का एक मॉक टेस्ट होगा जो कि आपको सभी को यहाँ पे करना है और सभी ने वो टेस्ट देना है क्योंकि वो टेस्ट ज़रूरी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला टेस्ट, ठीक है, ये तो अभी थंबनेल ही मैंने लगाया हुआ है। टेस्ट जो आपका वो आपका संडे को 9 बजे शाम को टेस्ट होगा, ठीक है। ये मेगा टेस्ट होगा यहाँ पे, 20 मार्क्स का होगा यहाँ पे और 30 मिनट आपको दूंगा, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे क्वेश्चन के आंसर भी डिस्कस करेंगे और आपके कैंडिडेट के देखते हैं कि कितनी तैयारी हुई है कैंडिडेट की। तो ये टेस्ट मिस मत करना, ये संडे को शाम को 9 बजे टेस्ट जो है शुरू हो जाएगा। डेली के ऐसे मैं यहाँ पे ए बी सी सीरीज़ लेके चला हूँ। ये ए का मतलब है यहाँ पे कि mock number 1, mock test 1 है मैथमेटिक्स का, ठीक है। फिर ऐसे 10 मॉक चलूँगा तो ए से लेके यहाँ पे हम ओ तक यहाँ पे जितने भी हो सकते हैं वो मैं आपकी सीरीज चेंज कर करके आपको पता चल जाए कि ये ये वाला पहला मॉक था, ये दूसरा मॉक है, तीसरा मॉक है, ठीक है। फिर उसके बाद हम रीजनिंग के भी करेंगे, जीएस का भी, फिर उसके बाद मेगा मॉक टेस्ट आपके 5 फुल लेंथ में 100 मार्क्स के भी मॉक टेस्ट मैं लेके आऊँगा आपके लिए, ठीक है। और यहाँ पे बच्चे डिमांड कर रहे हैं कि सर 100 क्वेश्चन मैथमेटिक्स का लेके आ जाओ। बेटा 100 क्वेश्चन एक ही वीडियो के अंदर हम डिस्कस नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ये वाले ये मैं आपको बोल रहा हूँ कि 20-20 क्वेश्चन हम करके, ठीक है, 20-20 क्वेश्चन हम करके मैं इसका मेगा एक पीडीएफ बना दूंगा, फिर वो आपको दे दूंगा, फिर उसके बाद आप प्रैक्टिस करते रहना जितनी आपने करनी होगी, ओके। तो इसका जो पीडीएफ हो यहाँ पे आप देख रहे हैं टेलीग्राम लिंक JKSSB ADDA 614, ठीक है, यहाँ पे आपको ये पीडीएफ इसका मिल जाएगा। और यो भी हमारे चैनल पे न्यू है, यूट्यूब चैनल पे JKSSB ADDA 614 पे, उनसे यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और press the bell icon for upcoming notification of the videos, ठीक है। तो आज की वीडियो में मैं इतना ही रख रहा हूँ। सो थैंक यू फ्रेंड्स। अगर आज शाम को मेरे से अगर परसेंटेज का पार्ट सेकंड के यो क्वेश्चन टेस्ट अगर वो डिस्कस हो पाएंगे तो मैं आपके साथ कर दूंगा जरूर। सो थैंक यू फ्रेंड्स, आपकी सपोर्ट चाहिए हमें। Okay, bye bye.